माई डिजिटल वर्किंग चैनल में आपका स्वागत है आज का हमारा टोपिक है CSE Portal से IRCTC Agent ID Registration यानि की IRCTC Railway Ticket Selling Agent Registration आप अगर CSE भेली हैं अब अभी तक IRCTC में Registration नहीं किये हैं तो जल्दी से Registration करें इस वीडियो को देखने के बाद आप असानी से CSE Portal से IRCTC Agent ID Registration कर सकते हैं आप अगर IRCTC Agent ID लेते हैं और अपना सौप से Railway Ticket Selling किजिएगा तो आपका अमदनी बढ़ने वाला है पर दे 30-40 Ticket Selling करते हैं तो आपको महिना में 20-30,000 अमदनी होगा पर टिकट पे 30-32 रुपया आपको कमिशन मिलेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और CSE Portal से भेली अपना IRCTC Agent ID Registration कैसे करते हैं Registration करके दिखाएंगे Live CSE Portal को Login करना है CSE ने भेली के लिए IRCTC Registration अफर निकाला है एक सो रुपया में IRCTC Registration कर सकते हैं तो भेली के लिए सुनेरा मौका है एक सो रुपया में IRCTC ID ले सकते हैं इस अफर का भेलीड है 26 जनवरी 2022 तक Republic Day अफर तो चलिए फटफट फट IRCTC Registration कर लेते हैं CSE Portal Login करने के बाद सर्विस में किलिक करना है IRCTC सर्विस को सर्च करना है यहां पे सर्च बार है इसमें किलिक करना है यहां पे टाइप करना है IRCTC IRCTC टाइप करने के बाद सर्विस आ गया है यहां पे दो सर्विस है एक नंबर में है IRCTC Registration दो नंबर में है Railway Ticket Booking IRCTC Registration करने के लिए पहला वाला सर्विस को अपन करना है और जो भेली पहले IRCTC Registration कर चुके हैं उसके लिए दूसरा वाला सर्विस है तो अभी new IRCTC Registration करने वाले हैं पहला वाला सर्विस को अपन करना है click here में click करना है IRCTC Service CACC से connect हो गया है यहाँ पर अपना CAC ID देख सकते हैं IRCTC Agent Registration Form यहाँ से New IRCTC Agent ID Registration करना है IRCTC Agent Registration Form RS 100 Non-Refendable Security Deposit IRCTC Agent Registration Fees 100 रुपईया लगने वाला है यह पैसा Non-Refendable है Security Deposit रहेगा अभी 100 रुपईया में Registration हो रहा है 26 जनवरी 2022 के बाद यहाँ पर रेट फिर बढ़ जाएगा 1000 या 2000 हो सकता है तो अभी भेली के लिए Registration करने का सुनेरा मौका है IRCTC Agent Registration करने के लिए इस लिंक में किलिक करना है किलिक हेर इसमें किलिक करना है Registration for IRCTC Agent यहाँ से IRCTC Agent Registration Starting है Registration करने से पहले 4-5 बातें आपको याद रखना है पहले हो गया आप किस टाइम IRCTC Agent Registration कर रहे हैं यहाँ पे टाइम दिया हुआ है सुबह 9 बज़े से 6 बज़े साम तक आप Registration कर सकते हैं दूसरा हो गया Mobile Number आप अगर पहले IRCTC में Self ID बनाए हैं और उस ID में अपना Mobile Number Registr कर चुके हैं तो उस Mobile Number को छोड़ देना है Other Mobile Number को Registr करना है तीसरा हो गया Email ID Email ID को भी Change करना पड़ेगा चौथा हो गया Pen Card Number आपने अगर IRCTC Self ID बनाए हैं और Pen Number Registr कर चुके हैं तो आपको पहले उस IRCTC Self ID को Deactivate करना है इन सब को आपको ध्यान में रखना है तब ही जाके आप Complete IRCTC Agent Registration कर सकते हैं इन बातों को आपको ध्यान में रखना है IRCTC Self ID को कैसे Delete करना है Delete करने के लिए IRCTC का Official Gmail में आप अपना पूरा Details Gmail करके Self ID को Delete कर सकते हैं Delete करने के बाद आप Registration करें तो चलिए फटाफट Registration कर लेते हैं Mobile Number यहाँ पे 10 Digit New Mobile Number फिल करना है Email ID यहाँ पे New Email ID फिल करना है Pen Card यहाँ पे अपना Pen Number फिल करना है और Submit करना है Mobile Number, Email ID, Pen Number तीनों को फिल करने के बाद Submit करना है Two Step में आ चुके हैं OMT ID यहाँ पे अपना CSE ID रहेगा Full Name यहाँ पे भेली Name रहेगा भेली Full Name, First, Middle, Last नीचे Scroll Down करना है Father's Name यहाँ पे अपना Father's Name फिल करना है Date of Birth भेली अपना Date of Birth फिल करना है Gender अपना Gender सेलेक्ट करना है Male, Female Pen Card Number यहाँ पे भेली अपना Pen Number देख सकते हैं पहला Step में जो Pen Number फिल कियें उसी Pen Number को यहाँ देख सकते हैं Enter Mobile Number, Never Use for IRCTC Ticket Booking मतलब वही Mobile Number डालें जो Mobile Number IRCTC में रजिस्टर ना हो Mobile Number, यहाँ पे अपना Mobile Number देख सकते हैं पहला Step में जो Mobile Number फिल कियें वही Mobile Number को यहाँ देख सकते हैं फैक्स नंबर यहाँ पे फैक्स नंबर फिल करना है माइन रोटी नहीं है अगर आपके पास फैक्स नंबर है तो फिल कर सकते हैं नीचे स्क्रोड डाउन करना है एंटर इमेल आइडी never use for IRCTC ticket booking मतलब इमेल आइडी वही रजिस्टर करें जो इमेल आइडी पहले से IRCTC में रजिस्टर ना हो इमेल आईडी, यहाँ पर अपना इमेल आईडी देख सकते हैं, पहला step में जो इमेल आईडी फिल कियें, वही इमेल आईडी को यहाँ देख सकते हैं, state, अपना state सेलेक्ट करना है, इसमें किलिक करना है, district, अपना area district सेलेक्ट करना है, इसमें किलिक करना है, pin code, अपना area pin code फ फिल करना है नीचे इस्कुर अडाउन करना है अपलोड पैन काट अफ भैली अपना पैन काट को अपलोड करना है पैन काट का साइज 100 KB से कम होना चाहिए JPG फाइल में यहाँ पे कुछ गाइड लाइन मेंशन कर दिया है भैली सिर्फ अपने पैन काट परमान पत अपलोड करें पैन काट अपलोड करने के लिए चोईस फाइल में किलिक करना है जिस भी फाइल में पैन काट को रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट करना है अपलोड CSE Center Location Address Proof CSE Center का Address Proof देना है Address Proof सेलेक्ट करना है इसमें किलिक करना है एलेक्सिटी बील है टेलिफॉन बील पंचायत सेलेक्ट करना है जो एड्रेस प्रूब सेलेक्ट किये हैं उस एड्रेस प्रूब को अपलोड करना है JPEG फाइल में उसका Size 100KB से कम होना चाहिए अपलोड करने के लिए Choice फाइल में किलिक करना है जिस भी फाइल में Address Proof Documents को बना के रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट करना है Address Proof का भी Guideline दिया हुआ है CSE केंदर जहां चल रहा है वहाँ का Address Proof अपलोड करें तो चलिए फटा- फट पूरा डीटेल्स को फिल कर लेते हैं पूरा डीटेल्स फिल अप करने के बाद I Agree में टीक लगाना है फिर इसमें भी टीक लगाना है इसके बाद Pay and Submit में किलिक करना है यहाँ पे दिया हुआ है CSE Violet तो चलिए फटा-फट पेमेंट कर लेते हैं Pay and Submit में किलिक करना ह भेली आइडी, सर्विस नेम, IRCTC एजेंट, रजिस्टेशन, रजिस्टेशन नमबर यहाँ पे एक रजिस्टेशन नमबर मिलेगा Non-rependable Security Deposit 100 रुपईया CSE Violet से पेमेंट करना है पेमेंट में किलिक करना है यहाँ से CSE Violet से पेमेंट करना है CSE Password फिल करना है, Validate करना है Violet पेमेंट सक्सेसफफल हो गया है, पेमेंट सक्सेसफफल होने के बाद Receipt मिलेगा, इस receipt को Printout करना है, प्रेंट में किलिक करना है, आपका सिस्टम में जो भी Printer लगा हुआ है, उस Printer से Printer निकाल लेना है, जाहे आप Save करके रख सकते हैं, तो इसी तरह CSE through IRCTC Agent registration करना है, और बेल आइकन जोरू दबाएं और और आल में प्रेस करें ताकि CAC रिलेटीब सरकारी ओजना रिलेटीब चैनल में नियू अपडेट आए नोटिपिकरसन आप तक पहले पहुचे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में